हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज देखिए देखेंगे आपका पार्ट थर्ड देखेंगे, lucent book का हिस्ट्री का पार्ट नंबर थर्ड देखेंगे। आज तक टॉपिक है महाजनपदों का उदय। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये कहता है बुद्ध के जन्म के पूर्व छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में भारतवर्ष सोलह जनपदों में बटा हुआ था। इसकी जानकारी हमें बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से मिलती है। क्वेश्चन क्वेश्चन पूछ सकता है इस तरह का कि महाजनपदों का उल्लेख किस किसमें मिलती है, कहना होगा अंगुत्तर निकाय से मिलती है। आइए देखिए कुल मिला के सोलह महाजनपद हुए हैं, उनके नाम, उसकी राजधानियाँ, कौन कौन क्षेत्र थे। देखिए फर्स्ट आपका कहता है अंग, इनकी राजधानी है चंपा, क्षेत्र था भागलपुर, मुंगेर, बिहार में है। नंबर टू मगध, राजधानी गिरिब्रज, राजगीर, क्षेत्र पटना, गया, बिहार। थर्ड है काशी, राजधानी है वाराणसी, वाराणसी के आसपास उत्तर प्रदेश। चार नंबर है वत्स, कौशाम्बी राजधानी इलाहाबाद के आसपास उत्तर प्रदेश। पांचवा देखिए वज्जी है, वैशाली, विदेह, मिथिला, मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के आसपास क्षेत्र को बोलते हैं। देखिए कौशल का राजधानी श्रावस्ती, ये है आपका फैजाबाद उत्तर प्रदेश। देखिए एक अवंती, अवंती का राजधानी है आपका उज्जैन, महिष्मती, मालवा, मध्य प्रदेश। नंबर एट है मल्ल का राजधानी है आपका, मल्ल का राजधानी है कुशावती, देवरिया, उत्तर प्रदेश। पंचाल का राजधानी है अहिछत्र, काम्पिल्य, बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद। टेन का चेदी, चेदी का राजधानी है शक्तिमती, बुंदेलखंड, उत्तर प्रदेश में है। इलेवन है कुरु, राजधानी इंद्रप्रस्थ या आधुनिक दिल्ली, मेरठ एवं हरियाणा के कुल क्षेत्र। देखिए दिल्ली का पुराना नाम था देखिएगा इंद्रप्रस्थ, अभी जो है दिल्ली उसका नाम पुराना नाम था इंद्रप्रस्थ का पुराना, इंद्रप्रस्थ जो है वो दिल्ली का पुराना नाम था। बारह नंबर है मत्स्य का राजधानी है विराटनगर, जयपुर, राजस्थान के आसपास के क्षेत्र। तेरह है कंबोज, राजधानी है हाटक, राजौरी एवं हजारा क्षेत्र, उत्तर प्रदेश। नंबर चौदह है सुरसेन, इसका राजधानी है देखिए मथुरा, मथुरा आपका उत्तर प्रदेश में है। पंद्रहवा देखिए है अस्मक, अस्मक देखिए राजधानी आपका है पोटली, पोतन, गोदावरी नदी के क्षेत्र दक्षिण भारत का एकमात्र जनपद है। और सोलहवां नंबर लास्ट है गंधार, गंधार का राजधानी है तक्षशिला। परीक्षा पूछा पूछे जाते हैं सोलह महाजनपद से उसकी महाजनपद और राजधानी, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ से परीक्षा क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। और देखिए गंधार का राजधानी तक्षशिला है और इसका क्षेत्र है रावलपिंडी एवं पेशावर, ये पाकिस्तान में है। आइए हम आएंगे हम लोग धर्म के बारे में। देखिए नंबर पहला पढ़ेंगे जैन धर्म। देखिए जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव थे। पूछ सकता है जैन धर्म संस्थापक, कहना होगा उत्तर आपका ऋषभ देव। जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे, जो काशी के इक्ष्वाकु वंशीय राजा अश्वसेन के पुत्र थे। रखिएगा, अश्वसेन के पुत्र थे आपका पार्श्वनाथ, जो जैन धर्म के ट्वेंटी थर्ड नंबर के तीर्थंकर थे। इन्होंने तीस वर्ष की अवस्था में संन्यास जीवन को स्वीकारा। इनके द्वारा दी गई शिक्षा थी हिंसा न करना, सदा सत्य बोलना, चोरी न करना तथा संपत्ति न रखना। ये कहे थे पार्श्वनाथ, जो कि जैन धर्म के तेईसवें नंबर के तीर्थंकर थे। आगे देखिए पॉइंट देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट आपका महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें एवं अंतिम तीर्थंकर हुए थे। कुल मिला के जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए। नेक्स्ट पॉइंट है, महावीर का जन्म पाँच सौ चालीस ईस्वी पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। इनके पिता सिद्धार्थ ज्ञात्रक कुल के सरदार थे और माता त्रिशिला लिच्छवी राजा चेटक की बहन थी। याद रखिएगा, महावीर का जन्म पाँच चालीस ईस्वी पूर्व कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, महावीर की पत्नी का नाम यशोधा एवं पुत्री का नाम अनुजिया अनुजिया प्रियदर्शनी था। याद रखिएगा, महावीर की पत्नी का नाम सुधरा एवं पुत्री का नाम अनुजिया प्रियदर्शनी था। महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। उन्होंने तीस वर्ष की उम्र में माता पिता की मृत्यु के पश्चात यानी कि उसके बाद अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से अनुमति लेकर संन्यास जीवन को स्वीकारा था, स्वीकार कर लिए थे। कौन? महावीर। नेक्स्ट पॉइंट, बारह वर्षों की कठिन तपस्या के बाद महावीर को जिम्बिक जृंभिक के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर साल वृक्ष के नीचे तपस्या करते हुए संपूर्ण ज्ञान का बोध हुआ था। देखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है। कितना वर्ष तपस्या किए थे? बारह वर्ष। कब गए? तीस वर्ष की उम्र में। और जिम्ब्रिक के समीप ऋजुपालिका नदी था, साल वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई। इसी समय से महावीर जीन आने की विजेता, अर्थ आने की पूज्य और निर्ग्रंथ आने की बंधनहीन कहलाए। नेक्स्ट पॉइंट कहता है, महावीर ने अपना उपदेश प्राकृत अर्धमागधी भाषा में दिया। महावीर के प्रथम अनुयायी उनके दामाद प्रियदर्शनी के पति जामाली बनी। नेक्स्ट पॉइंट, प्रथम जैन भिक्षुणी नरेश दधिवाहन की पुत्री चंपा थी। नेक्स्ट पॉइंट, महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित किया था। नेक्स्ट पॉइंट, आर्य सुधर्मा अकेला ऐसा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के बाद भी जीवित रहा और जो जैन धर्म का प्रथम थेरा या मुख्य उपदेशक हुआ। नेक्स्ट पॉइंट है, लगभग तीन सौ ईस्वी पूर्व में मगध में बारह वर्षों का भीषण अकाल पड़ा, जिसके कारण भद्रबाहु भद्रबाहु अपने शिष्यों सहित कर्नाटक चले गए, किंतु कुछ अनुयायी स्थूलभद्र के साथ मगध में ही रुक गए।
नेक्स्ट आगे कहता है भद्रबाहु के वापस लौटने पर मगध के साधुओं से उनका गहरा मतभेद हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप जैन मत श्वेतांबर एवं दिगंबर नामक दो संप्रदायों में बट गया। स्थूलभद्र के शिष्य श्वेतांबर यानी कि श्वेत वस्त्र धारण करने वाले को श्वेतांबर कहा जाता था, एवं भद्रबाहु के शिष्य दिगंबर, दिगंबर मतलब होता है नग्न रहने वाले को दिगंबर कहा जाता था। देखिए जैन धर्म के त्रिरत्न हैं कौन कौन? सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये जैन धर्म के त्रिरत्न है। देखिए प्रमुख जैन तीर्थंकर और उनके प्रतीक चिन्ह, जैन तीर्थंकर के नाम एवं प्रतीक चिन्ह। देखिए फर्स्ट आपका ऋषभदेव प्रथम थे, उनका प्रतीक चिन्ह था साड़। नंबर टू है देखिए अजीतनाथ द्वितीय, इनका था प्रतीक चिन्ह हाथी। आगे है संभव तृतीय, इनका प्रतीक चिन्ह घोड़ा था। सप्तम था सम, संपार्श्व, इनका था स्वास्तिक प्रतीक चिन्ह। नेक्स्ट है शांति सोलहवां थे, हिरन था प्रतीक चिन्ह। नामी इक्कीसवें नीलकमल, नीलकम, नीलकमल था। और आगे है अरिष्टनेमी बाईसवें शंख था प्रतीक चिन्ह। और पार्श्व तेईसवें सर्प था इनका प्रतीक चिन्ह। और महावीर चौबीसवें इनका प्रतीक चिन्ह सिंह था। नोट देखिए क्या है, दो जैन तीर्थंकरों ऋषभदेव एवं अरिष्टनेमी के नामों का उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। पूछेगा परीक्षा में ऋग्वेद में किसका नाम मिलता है तो कहना होगा जो, जो दो जैन तीर्थंकर है ऋषभदेव एवं अरिष्टनेमी। जो अरिष्टनेमी बाईसवें नंबर के तीर्थंकर थे। अरिष्टनेमी को भगवान कृष्ण का निकट संबंध माना जाता है। आइए आते नेक्स्ट पॉइंट के त्रिरत्न के अनुशीलन में निम्न पांच महाव्रतों का पालन अनिवार्य है। अहिंसा, सत्यवचन, अस्तेय, अपरिग्रह एवं ब्रह्मचर्य। देखिए इस पांच में चार दिए थे पार्श्वनाथ और ब्रह्मचर्य दिए थे महावीर स्वामी ने। नेक्स्ट पॉइंट है जैन धर्म में ईश्वर की मान्यता नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट जैन धर्म में आत्मा की मान्यता है। नेक्स्ट पॉइंट महावीर पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करते थे। नेक्स्ट पॉइंट की आपका है जैन धर्म के सप्तभंगी ज्ञान के अन्य नाम शैववाद और अनेकांतवाद हैं। नेक्स्ट पॉइंट जैन धर्म ने अपने आध्यात्मिक विचारों को अब देखिएगा सांख्य दर्शन से ग्रहण किया है। जैन धर्म मानने वाले कुछ राजा थे जिसे उदायन माने जैन धर्म को, वंद राजा, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघ वर्ष, चंदेल शासक को जो है जैन धर्म को स्वीकार किए थे। नेक्स्ट पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है, मैसूर के गंग वंश के मंत्री चामुंड के प्रोत्साहन से कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में दसवीं शताब्दी के मध्य भाग में विशाल बाहुबली की मूर्ति यानी कहेंगे गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किया गया।
मौर्योत्तर युग में मथुरा जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। मथुरा कला का संबंध किससे है? तो पूछेगा मथुरा कला का संबंध जैन धर्म से है। देखिए कुछ जैन संगीतियां हुई थी। प्रथम जैन जैन संगीति 300 ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र स्थल में अध्यक्ष थे स्थूलभद्र। द्वितीय छठी शताब्दी में वल्लभी स्थल गुजरात जो कि क्षमा श्रवण था। आइए देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, जैन तीर्थंकरों की जीवनी भद्रबाहु द्वारा रचित कल्प सूत्र में है, बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। नेक्स्ट पॉइंट, बहत्तर वर्ष की आयु में, बहत्तर वर्ष जब आयु हुआ था महावीर की मृत्यु चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में बिहार राज्य के पावापुरी यानी कि राजगीर में हो गई थी। पूछ सकता है कितना एज में हुआ था महावीर की मृत्यु, कहना होगा बहत्तर वर्ष में, कौन सा ईस्वी में, चार सौ अड़सठ ईस्वी पूर्व में, कहाँ पे, पावापुरी राजगीर में हो गई। नेक्स्ट पॉइंट, मल्ल राजा सृष्टिपाल के राज राजप्रसाद में महावीर स्वामी को निर्वाण प्राप्त हुआ था। निर्वाण देखिए जैन धर्म में निर्वाण मृत्यु को कहा जाता है। आइए अब आएंगे हम लोग बौद्ध धर्म में। देखिए बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे। पूछ सकता है कि बौद्ध संस्थापक कौन थे, कहना होगा गौतम बुद्ध थे। इन्हें एशिया का ज्योतिपुंज मिस लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है कि इन्हें गौतम बुद्ध को। नेक्स्ट पॉइंट, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। लुम्बिनी याद रखिएगा नेपाल में है। इनके पिता शुद्धोधन शाक्य गण के मुखिया थे। नेक्स्ट पॉइंट, इनकी माता माया देवी की मृत्यु इनके जन्म के सातवें दिन ही हो गई थी। इनका लालन पालन इनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी ने किया था। किसको? गौतम बुद्ध का। देखिएगा इनके बचपन का नाम सिद्धार्थ था। नेक्स्ट पॉइंट, गौतम बुद्ध का विवाह सोलह वर्ष की अवस्था में यशोधरा के साथ हुआ। इनके पुत्र का नाम राहुल था। आइए जानेंगे देखिए नेक्स्ट सिद्धार्थ। आइए देखिए नेक्स्ट पॉइंट का था सिद्धार्थ जब कपिल वस्तु की सैर पर निकले तो उन्होंने निम्न चार दृश्यों को क्रमशः देखा था। पहला बूढ़ा व्यक्ति, दूसरा एक बीमार व्यक्ति, तीसरा शव एवं चौथा एक सन्यासी। बुद्ध के जीवन से संबंधित बौद्ध धर्म के प्रतीक हैं घटना, जन्म, प्रतीक कमल एवं शान, गृह त्याग का प्रतीक है घोड़ा, ज्ञान का प्रतीक है पीपल, बौद्ध वृक्ष में ये पीपल पेड़ और बौद्ध वृक्ष में ज्ञान प्राप्ति किए थे, निर्वाण किए थे बौद्ध चिन्ह और मृत्यु स्तूप। नेक्स्ट देखिए पॉइंट, सांसारिक समस्याओं से व्यथित होकर सिद्धार्थ ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया। देखिएगा महावीर तीस वर्ष की अवस्था में घर त्याग किए थे और इन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में घर घर त्याग किया गौतम बुद्ध ने, जिसे बौद्ध धर्म में महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। जो घर त्याग किए हैं उन्हें महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। गृह त्याग करने के बाद सिद्धार्थ बुद्ध ने वैशाली के अलार कलाम सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण की। अलार कलाम सिद्धार्थ के प्रथम गुरु हुए।
नेक्स्ट पॉइंट है, अलार कलाम के बाद सिद्धार्थ ने राजगीर के रुद्र कर रुद्र करामपुत से शिक्षा ग्रहण की। नेक्स्ट पॉइंट, उरुवेला में सिद्धार्थ को कौंडिन्य, वप्पा, भादिया, महानामा एवं अस्सागी नामक पांच साधक मिले। नेक्स्ट पॉइंट, बिना अन्न जल जल ग्रहण किए छह वर्ष की कठिन तपस्या के बाद पैंतीस वर्ष की आयु में बैसाख की पूर्णिमा रात निरंजना फल्गु नदी किनारे पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। कब? यानी कि पैंतीस वर्ष की अवस्था में। कहाँ पे? वैशाख की पूर्णिमा की रात निरंजना नदी और पीपल वृक्ष के नीचे सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। नेक्स्ट पॉइंट, ज्ञान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बुद्ध के नाम से जाने गए। वह स्थान बोध गया कहलाया। देखिए बोध गया बहुत अच्छा घूमने की जगह भी है। नेक्स्ट पॉइंट, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ ऋषिपत्तनम में दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र परिवर्तन कहा। जो प्रथम उपदेश दिए सारनाथ में, उसे धर्म चक्र परिवर्तन कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, बुद्ध ने अपने उपदेश जनसाधारण की भाषा पाली में दिए। नेक्स्ट पॉइंट, बुद्ध ने अपने उपदेश कौशल, वैशाली, कौशाम्बी एवं अन्य राज्यों में दिए। नेक्स्ट पॉइंट, बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश कौशल देश की राजधानी श्रावस्ती, सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिया गया? सबसे ज्यादा उपदेश बुद्ध ने श्रावस्ती में दिए थे। इनके प्रमुख अनुयायी शासक थे बिंबिसार, प्रसेनजीत तथा उदयन। नेक्स्ट नेक्स्ट पॉइंट है, बुद्ध बुद्ध की मृत्यु 80 वर्ष की अवस्था में चार सौ चौरासी ईस्वी पूर्व में कुशीनारा यानी कि देवरिया उत्तर प्रदेश में चुंद द्वारा अर्पित भोजन करने के बाद हो गई, जिसे बौद्ध धर्म में महापरिनिर्वाण कहा गया है। देखिएगा, जो बौद्ध धर्म की मृत्यु हुई है उसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, मल्लों ने अत्यंत सम्मानपूर्वक बुद्ध का अंत्येष्टि संस्कार किया। नेक्स्ट पॉइंट, एक अनुश्रुति के अनुसार मृत्यु के बाद बुद्ध के शरीर के अवशेषों को आठ भागों में बांटकर उन पर आठ स्तूपों का निर्माण कराया गया। बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। नेक्स्ट पॉइंट, बुद्ध के जन्म एवं मृत्यु की तिथि को चीनी परंपरा के कैंटोन अभिलेख के आधार पर निश्चित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म के बारे में हमें विशाद ज्ञान पाली त्रिपिटक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म मूलतः अनिश्वरवादी है, इसमें आत्मा की परिकल्पना भी नहीं है। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म में पुनर्जन्म की मान्यता है। नेक्स्ट पॉइंट, तृष्णा को छीन हो जाने की अवस्था को ही बुद्ध ने निर्वाण कहा है। नेक्स्ट पॉइंट कहा है, बुद्ध ने विश्व दुखों से भरा है का सिद्धांत बुद्ध ने उपनिषद से लिया। बुद्ध के अनुयायियों दो भागों में विभाजित थे। पहला है भिक्षुक, बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए उन्होंने संन्यास ग्रहण किया, उन्हें भिक्षुक कहा गया। नंबर टू उपासक, गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए बौद्ध धर्म अपनाने वालों को उपासक कहा गया।
नेक्स्ट पॉइंट है, बौद्ध संघ में सम्मिलित होने के लिए न्यूनतम आयु सीमा पंद्रह वर्ष थी। बौद्ध संघ में प्रविष्ट होने को उपसंपदा कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न है बुद्ध, धम्म एवं संघ, ये त्रिरत्न है बौद्ध धर्म के। आइए आते हैं और जानेंगे। अब देखिए बौद्ध सभाएं कैसे कैसे कब कब हुई। देखिएगा, प्रथम बौद्ध सभा, प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में स्थान राजगिरी में हुआ। अध्यक्ष थे महाकश्यप, शासनकाल था अजातशत्रु का। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में स्थान था वैशाली, अध्यक्ष थे सभाकामी, शासनकाल थे कालाशोक। तृतीय बौद्ध संगीति दो सौ पचपन ईस्वी पूर्व में पाटलिपुत्र में हुआ। मेघ मोगलिपुत्र तिस्म अशोक शासनकाल थे। और चतुर्थ बौद्ध संगीति ईस्वी की प्रथम शताब्दी में हुआ कुंडलवन स्थान में वसुमित्र अनिक अश्वघोष अध्यक्ष थे, शासनकाल था कनिष्क का। आइए देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट को। चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया, एक हीनयान, दूसरा बट गया महायान में विभाजित हो गया, बट गया। नेक्स्ट पॉइंट, धार्मिक जुलूस का प्रारंभ सबसे पहले बौद्ध धर्म के द्वारा प्रारंभ किया गया। बौद्धों का सबसे पवित्र त्यौहार देखिए वैशाख पूर्णिमा होता है, जिसे बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। इसका महत्व इसलिए है क्योंकि बुद्ध पूर्णिमा के ही दिन बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति एवं महापरिनिर्वाण की प्राप्ति हुई। तीनों बुद्ध पूर्णिमा के दिन हुई, बुद्ध का जन्म, ज्ञान की प्राप्ति और महापरिनिर्वाण। बुद्ध ने सांसारिक दुखों के संबंध में चार आर्य सत्यों का उपदेश दिया है। ये हैं दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध एवं दुख निरोध कामानी प्रतिपदा। नेक्स्ट पॉइंट, इन सांसारिक दुखों से मुक्ति हेतु बुद्ध ने अष्टांगिक मार्ग की बात कही। ये साधन है सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीविका, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति एवं सम्यक समाधि। ये अष्टांगिक मार्ग की बात गौतम बुद्ध ने बताया। नेक्स्ट पॉइंट है, बुद्ध के अनुसार अष्टांगिक मार्गों के पालन करने के उपरांत इसके बाद मनुष्य की भव तृष्णा नष्ट हो जाती है और उसे निर्वाण प्राप्त हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, निर्वाण बौद्ध धर्म का परम लक्ष्य है, जिसका अर्थ है दीपक का बुझ जाना, अर्थात जीवन मरण चक्र से मुक्त हो जाना। बुद्ध ने निर्वाण प्राप्ति को सरल बनाने के लिए निम्न दस शीलों पर बल दिया है। क्या क्या? अहिंसा, सत्य, अस्तेय मत चोरी न करना, अपरिग्रह किसी प्रकार की संपत्ति न रखना, मद सेवन न करना, असमय भोजन न करना, सुखप्रद बिस्तर पर नहीं सोना, धन संचय न करना, स्त्रियों से दूर रहना और नित्य ज्ञान आदि से दूर रहना।
गृहस्थों के लिए केवल पांच प्रथम पांच सील तथा भिक्षुओं के लिए दसों सील मानना अनिवार्य था। नेक्स्ट पॉइंट है, बुद्ध ने मध्यम मार्ग यानी कि मध्यमा प्रतिपद का उपदेश दिया। नेक्स्ट पॉइंट, अनीश्वर नाथ के संबंध में बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म में समानता है। जातक कथाएं प्रसिद्ध करती है कि बोधिसत्व का अवतार मनुष्य रूप में हो सकता है तथा पशुओं के रूप में भी। नेक्स्ट पॉइंट, बोधिसत्व के रूप में पुनर्जन्मी की दीर्घ श्रृंखला के अंतर्गत बुद्ध ने शाक्य मुनि के रूप में भी अपना अंतिम जन्म प्राप्त किया, किंतु इसके उपरांत मैत्रेय तथा अन्य अनाम बुद्ध अभी अवतरित होने शेष हैं। नेक्स्ट पॉइंट, सर्वाधिक बुद्ध बुद्ध मूर्तियों का निर्माण गंधार शैली के अंतर्गत किया गया, लेकिन बुद्ध की प्रथम मूर्ति संभवतः मथुरा कला के अंतर्गत बनी थी। नेक्स्ट देखिए हम टॉपिक देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक आपका है शैव धर्म। दो धर्म पढ़ लिए हम लोग, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, पढ़ेंगे शैव धर्म के बारे में। भगवान शिव की पूजा करने वाले को शैव एवं शिव से संबंधित धर्म को शैव धर्म कहा गया है। शिवलिंग उपासना का प्रारंभिक पुरातात्विक साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के अवशेषों से मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट, ऋग्वेद में शिव के रुद्र नामक देवता का उल्लेख है। अथर्ववेद में शिव को भव, सर्व, पशुपति एवं भूपति कहा गया है। लिंग पूजा का पहला स्पष्ट वर्णन मत्स्य पुराण में मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट, महाभारत के अनुसार अनुशासन पर्व से भी लिंग पूजा का वर्णन मिलता है। आइए आते हैं नेक्स्ट, देखिए देखेंगे नेक्स्ट आपका है पॉइंट, वामन पुराण में शैव संप्रदाय की संख्या चार बताई गई है। ये है पाशुपत, कापालिक, कालामुख और लिंगायत है। देखिए कुछ संप्रदाय और संस्थापक, देखिए आजीव संप्रदाय संस्थापक है मखली पुत्र गोसाल, परीक्षा में पूछ सकता है। आजीव संप्रदाय संस्थापक है मखली पुत्र गोसाल। घोर अक्रियावादी का पूरण कश्यप। नेक्स्ट है अछित्रावाद का आचार्य अजीत। और अगला है भौतिकवादी का पखूद कच्छायान, भौतिक दर्शन। और नेक्स्ट है संप्रदाय अनिश्चितवादी का संस्थापक संजय वैठलीपुत्र। आज देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट, पाशु पशुपत संप्रदाय सेवों का सर्वाधिक प्राचीन संप्रदाय, इसके संस्थापक थे लकुलिस, जिन्हें भगवान शिव के अठारह अवतारों से भी एक माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे, पाशुपत संप्रदाय के अनुयायियों को पंचार्थिक कहा गया है। इस मत का प्रमुख सैद्धांतिक ग्रंथ पाशुपत सूत्र है। श्रीकर पंडित एक विख्यात पाशुपत आचार्य थे।
नेक्स्ट पॉइंट, कापालिक संप्रदाय के इष्ट देव भैरव थे। इस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र श्रीशैल नामक स्थान था। कालामुख संप्रदाय के अनुयायियों को शिव पुराण में महाव्रतधर कहा गया है। इस संप्रदाय के लोग नर कपाल में ही भोजन, जल तथा सुरापन करते हैं और साथ ही अपने शरीर पर चित्ता की चिता की भस्म मलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, लिंगायत संप्रदाय दक्षिण में प्रचलित थी। इन्हें जंगम भी कहा जाता था। इस संप्रदाय के लोग शिवलिंग की उपासना करते थे। नेक्स्ट पॉइंट, बसव पुराण में लिंगायत संप्रदाय के प्रवर्तक अल्लभ प्रभु तथा उनके शिष्य बासव को बताया गया है। इस संप्रदाय को वीरशैव संप्रदाय भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, दसवीं शताब्दी में मतस मतस मत्स्येंद्र नाथ ने नाथ संप्रदाय की स्थापना की। इस संप्रदाय का व्यापक प्रचार प्रसार बाबा गोरखनाथ के समय हुआ। नेक्स्ट पॉइंट, दक्षिण भारत में शैव धर्म चालुक्य, राष्ट्रकूट, पल्लव एवं चोलों के समय लोकप्रिय रहा। नेक्स्ट पॉइंट, पल्लव काल में शैव धर्म का प्रचार प्रसार नाय नायनारों द्वारा किया गया। नायनार संतों की संख्या 63 तिरसठ बताई गई है, जिनमें अप्पार, तिरुज्ञान, संबंदर एवं सुंदर मूर्ति आदि के नाम से उल्लेखनीय है। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूटों ने करवाया। परीक्षा पूछ सकता है कि एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर निर्माण किसने करवाया था, कहना होगा राष्ट्रकूटों ने करवाया। चोल शासक राज राज प्रथम ने तंजोर में प्रसिद्ध राजराजेश्वर शैव मंदिर निर्माण करवाया, जिसे बृहदेश्वर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। देखिए बृहदेश्वर मंदिर कहाँ है, तमिलनाडु में है, और किसने बनाया, राजराज प्रथम ने। नेक्स्ट पॉइंट, कुषाण शासकों की मुद्राओं पर शिव एवं नंदी का एक साथ अंकन प्राप्त होता है। आइए देखिए अगला धर्म आएंगे। अगला धर्म का नाम आपका है वैष्णव धर्म। आइए पढ़ेंगे वैष्णव धर्म के बारे में। वैष्णव धर्म के विषय में प्रारंभिक जानकारी उपनिषदों से मिलती है। इसका विकास भगवत धर्म से हुआ। वैष्णव धर्म के संप्रवर्तक कृष्ण थे, जो वृषण कबीले के थे और जिनका निवास स्थान मथुरा था। नेक्स्ट पॉइंट, कृष्ण का उल्लेख सर्वप्रथम छांदोग्य उपनिषद में देवकी पुत्र और अंगिरस के शिष्य के रूप में हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, विष्णु के दस अवतारों का उल्लेख मत्स्य पुराण में मिलता है। दस अवतार इस प्रकार है: मत्स्य, कूर्म, वराह, नृसिंह, वामन, परशुराम, राम, बलराम, बुद्ध एवं कल्कि। नेक्स्ट पॉइंट, वैष्णव धर्म में ईश्वर को प्राप्त करने के सर्वाधिक महत्व भक्ति को दिया गया है। प्रमुख संप्रदाय मत एवं आचार्य संप्रदाय है वैष्णव संप्रदाय के मत विशिष्टता आचार्य है रामानुज। नेक्स्ट है ब्रह्म संप्रदाय के द्वैत मत है आनंदी तीर्थ है आनंद तीर्थ।
नेक्स्ट है रुद्र संप्रदाय के शुद्धदेत वल्लभाचार्य हैं। और नेक्स्ट है सनक संप्रदाय के देवतादेत निम्बार्क हैं। प्रमुख संप्रदाय संस्थापक एवं पुस्तक देखिए बरकरी संप्रदाय के संस्थापक नामदेव, श्री वैष्णव के रामानुज पुस्तक है ब्रह्मसूत्र, परमार्थ के रामदास संस्थापक हैं, पुस्तक है दासबोध। और प्रमुख संप्रदाय है आपके रामभक्त संस्थापक रामानंद, पुस्तक है अध्यात्म रामायण। आइए जानेंगे नेक्स्ट और भी देखिए लास्ट तक ही आपका है इस्लाम धर्म। आइए देखिए पढ़ लेंगे हम लोग इस्लाम धर्म के बारे में जान लेंगे। देखिए इस्लाम धर्म के संस्थापक हजरत मोहम्मद साहब को कहा जाता था। हजरत मोहम्मद साहब ने इस्लाम धर्म के संस्थापक हैं। हजरत मोहम्मद साहब का जन्म पाँच सत्तर ईस्वी में मक्का में हुआ था। कहाँ हुआ? पाँच सत्तर में मक्का में। हजरत मोहम्मद साहब के पिता का नाम अब्दुल्ला और माता का नाम अमीना था। हजरत मोहम्मद साहब को सौ दस ईस्वी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट पॉइंट, 24 सितंबर 622 ईस्वी को पैगंबर के मक्का से मदीना की यात्रा इस्लाम जगत में मुस्लिम संवत यानी हिजरी संवत के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, मोहम्मद की शादी 25 वर्ष की अवस्था में खजीदा नामक विधवा के साथ, एक विधवा हाथ हो गया मोहम्मद जिसने इस्लाम संस्थापक किया था। मोहम्मद की पुत्री का नाम फातिमा एवं दामाद का नाम अली हुसैन है। नेक्स्ट पॉइंट, देवदूत जिब्रियल ने पैगंबर मोहम्मद साहब को कुरान अरबी भाषा में संप्रेषित की। नेक्स्ट पॉइंट, कुरान इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ, याद रखिएगा इस्लाम धर्म का पवित्र ग्रंथ कुरान है। नेक्स्ट पॉइंट, पैगंबर मोहम्मद साहब ने कुरान की शिक्षाओं का उपदेश दिया। नेक्स्ट पॉइंट, हजरत मोहम्मद साहब की मृत्यु 8 जून 632 ईस्वी को हुई, इन्हें मदीना में दफनाया गया। नेक्स्ट पॉइंट, मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद इस्लाम सुन्नी तथा शिया नामक दो पंथों में विभाजित हो गया था। सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते थे, उसे सुन्नी कहा जाता है। सुन्ना पैगंबर मोहम्मद साहब के कथनों तथा कार्यों का विवरण है। नेक्स्ट पॉइंट, शिया अली की शिक्षाओं का शिक्षाओं में विश्वास करते थे तथा उन्हें मोहम्मद साहब का न्यायसंगत उत्तराधिकारी मानते हैं। अली मोहम्मद साहब के दामाद थे। नेक्स्ट पॉइंट, अली की सन छह सौ इकसठ ईस्वी में हत्या कर दी गई। अली के पुत्र हुसैन की हत्या छह सौ अस्सी ईस्वी में करबला यानी इराक नामक स्थान पर कर दी गई। इन दोनों हत्या ने शिया को निश्चित मत का रूप दे दिया। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, पैगंबर मोहम्मद साहब को अधिकारी खलीफा कहलाए।
नेक्स्ट पॉइंट, इस्लाम जगत में खलीफा पद 1924 ईस्वी तक रहा। 1924 ईस्वी में से तुर्की शासक मुस्तफा मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट, इब्न इसाक ने सर्वप्रथम पैगंबर साहब का जीवन चरित्र लिखा। नेक्स्ट पॉइंट, मोहम्मद साहब पैगंबर के जन्मदिन पर ईद ए मिलाद उन नबी पर्व मनाया। याद रखिएगा, जो पर्व मनाते हैं मुस्लिम लोग, ईद ए मिलाद उन नबी वो मोहम्मद साहब पैगंबर के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। नेक्स्ट की धर्म पढ़ेंगे और अंतिम धर्म पढ़ेंगे आज इस वीडियो का, ईसाई धर्म बहुत महत्वपूर्ण है। देख लीजिए, ईसाई धर्म के संस्थापक आपके ईसा मसीह को जाना जाता है। ईसाई धर्म का प्रमुख ग्रंथ है बाइबल। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा मसीह का जन्म जेरूसलम के निकट बेथलेहम नामक स्थान पर हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा के जन्म दिवस को क्रिसमस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा मसीह के माता का नाम मेरी और पिता का नाम जोसेफ है। ईसा ने अपने जीवन के प्रथम तीस वर्ष तक एक बढ़ई के रूप में बेथलेहम के निकट नाजरेत में बिताए थे। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा मसीह के प्रथम दो शिष्य थे एंड्रू एवं पीटर। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा मसीह को सूली पर रोमन गवर्नर पोंटियस ने चढ़ाया। नेक्स्ट पॉइंट, ईसा मसीह को तैंतीस ईस्वी में सूली पर चढ़ाया गया। नेक्स्ट पॉइंट, ईसाई धर्म का सबसे पवित्र चिन्ह क्रॉस है। याद रखिएगा, क्रॉस इन लोगों का चिन्ह रहता है। नेक्स्ट पॉइंट, ईसाई त्रित्व में विश्वास रखते हैं वे हैं क्या क्या? ईश्वर पिता, ईश्वर पुत्र एवं ईश्वर पवित्र आत्मा। देखिएगा पारसी धर्म, पारसी धर्म के पैगंबर जरथुस्त्र ईरानी थे। इनकी शिक्षाओं का संकलन जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में है। पारसी धर्म का जेंद अवेस्ता नामक ग्रंथ में, जो पारसियों का धार्मिक ग्रंथ है। इनकी मूल शिक्षा का सूत्र सदविचार, सदवचन तथा सदकार्य। इसके अनुयायी एक ईश्वर अहुर को मानते हैं। इस धर्म के अनुयायियों को अग्नि पूजक भी कहा जाता है। कुछ ये महत्वपूर्ण पॉइंट थे जो आपको हम करवा दिए। ठीक है, अच्छा वीडियो लगा होगा लाइक कर दीजिएगा और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें हमारे चैनल इजी लर्निंग क्लासेस को। हर टाइप लूसेंट्स का आप बेसिस पे हर टॉपिक करवा दिया जाएगा, बहुत आसान और डीपली तरीके से पढ़िए, बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.